नमस्कार दोस्तों, मैं भाविनी मिश्रा अपनी चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आप सभी को सावन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो सावन का दूसरा सोमवार का व्रत आने वाला है और उस दिन सोम प्रदोष पड़ रहा है, तो बहुत ही दुर्लभ योग पड़ रहा है, राजयोग पड़ रहा है। तो हमें सोम प्रदोष का व्रत कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, साथ में इसका महत्व क्या होता है और क्या उपाय हमें करने चाहिए कि सुख समृद्धि और धन की प्राप्ति हो, तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सावन का पहला प्रदोष व्रत 25 जुलाई दिन सोमवार को है। इस दिन सावन का सोम प्रदोष व्रत है और सावन का दूसरा सोमवार व्रत भी है। सावन सोम प्रदोष व्रत के दिन अत्यंत ही शुभ संयोग बन रहे हैं। इस दिन दो राजयोग के साथ सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग का भी निर्माण हो रहा है। इस वजह से यह दिन पूजा पाठ आदि की दृष्टि से बेहद ही महत्वपूर्ण है। जो लोग पूरे वर्ष प्रदोष व्रत रखना चाहते हैं वे इस दिन उस व्रत का प्रदोष व्रत का प्रारंभ कर सकते हैं, क्योंकि यह दिन बेहद ही शुभ संयोग में है। सोम प्रदोष पर बनने वाले तीन राजयोग और शुभ संयोग के बारे में आइए आपको बताते हैं। सावन सोम सोमवार का सोम प्रदोष व्रत कब है? तो सावन कृष्ण त्रयोदशी तिथि का जो प्रारंभ है वह 25 जुलाई सोमवार को शाम चार बजकर पंद्रह मिनट से होगा। सावन कृष्ण त्रयोदशी तिथि की जो समाप्ति है वह 26 जुलाई मंगल शाम छः बजकर छियालीस मिनट में होगा। जो शिव पूजा का प्रदोष मुहूर्त है वह शाम सात बजकर सत्रह मिनट से रात नौ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। हर त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत पड़ता है। भारतीय पंचांग के आधार पर देखा जाए तो एक साल में कुल 24 प्रदोष व्रत होते हैं। हिंदू कैलेंडर के अनुसार हर माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष को मिलाकर दो प्रदोष रखे जाते हैं। हर माह की त्रयोदशी तिथि पर प्रदोष व्रत रखने की परंपरा है, क्योंकि इस तिथि को अधिपति देव भगवान शिव शंकर की तिथि माना जाता है। सावन का प्रदोष व्रत है, क्या विशेष है इस दिन? वैसे तो पूरे वर्ष के प्रदोष व्रत महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन सावन माह के दो प्रदोष व्रत का विशेष महत्व होता है, क्योंकि ये शिव प्रिय मास में पड़ते हैं। सावन माह भोलेनाथ को प्रिय है और यह इस माह के प्रदोष व्रत को करने से अनंत फल की प्राप्ति होती है। सावन के पहले प्रदोष पर दो राजयोग बन रहे हैं। 25 जुलाई सोमवार को सावन का पहला प्रदोष व्रत है। इस दिन शश और हंस राजयोग के साथ ही बुद्ध बुद्धादित्य सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग का शुभ संयोग बन रहा है। इस सावन सोम के दिन, प्रदोष के दिन आप रावण विचरित शिव तांडव स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, तो भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। इससे धन वैभव की देवी माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। वे भक्तों की दरिद्रता दूर करती हैं और उनके यश और धन में वृद्धि करती हैं।
क्या दान करना चाहिए हमें कि शुभ फल की प्राप्ति हो? तो इस दिन आप दान पुण्य करके और पूरे विधि विधान से भगवान शिव की पूजा करके जो पुण्य प्राप्त होता है, शुभ फल की प्राप्त होती है, वह कई गुना बढ़ जाती है। धर्मशास्त्रों के अनुसार और हमारे सनातन धर्म के अनुसार सावन सोम प्रदोष व्रत पर बना यह शुभ संयोग अत्यंत ही शुभ और फलदायी सिद्ध होने वाला है। तो सोम प्रदोष का व्रत आप ज़रूर रखिएगा। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।